नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
karanjohar के चैट शो कॉफी विद करण 8 के लेटेस्ट एपिसोड में अजय देवगन और रोहित शेट्टी नजर आए हैं। इस एपिसोड में अजय देवगन ने अपने पिता स्वर्गीय एक्शन डायरेक्टर वीरू देवगन के बारे में बात की। अजय ने बताया कि उनके पिता ने 13 साल की उम्र में घर छोड़ दिया था और स्ट्रीट गैंग के मेंबर बन गए थे। एपिसोड में करण ने भी अपने पिता यश जौहर की बात करते हुए कहा कि उन्हें नेपोटिज्म पर बहस मजाकिया लगती थी। शो में करण ने अजय से पूछा कि क्या आपके पिता को वो सराहना मिली जिसके वो हकदार थे, तो अजय ने कहा आखिर में हाँ। वो सिर्फ 13 साल की उम्र में पंजाब से बिना ट्रेन टिकट के भागकर मुंबई आ गए थे। उन्हें जेल हुई, उनके पास ना काम था और न ही खाना। किसी ने उनकी मदद करते हुए कहा कि अगर वो उनकी कैब धोएंगे तो वो उसमें सो सकते हैं। वहां से उन्होंने कमाना शुरू किया, फिर कारपेंटर बने और फिर मुंबई के सायन कोलीवाड़ा के गैंगस्टर बने। एक वक्त था जब उनकी गैंग थी और वो गैंगवार का हिस्सा हुआ करते थे। शो में अजय ने जब ये सब बताया तो करण ने काफी शॉक्ड रिएक्शन दिया। अजय ने आगे कहा, एक दिन senior action director Ravi Khanna ने उन्हें स्ट्रीट फाइट करते हुए देखा। उन्होंने कार रोककर पापा से पूछा कि तुम करते क्या हो? पापा ने कहा मैं कारपेंटर हूँ। खन्ना ने कहा कि तू लड़ता बहुत अच्छा है, कल मुझसे आकर मिल। इस तरह पापा उनके असिस्टेंट बने और बॉलीवुड के जाने माने एक्शन डायरेक्टर के तौर पर मशहूर हुए।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।